नमस्कार आप देख रही है नेक्स्ट नाइन लाइफ इन दिनों राखी सावंत एक बार फिर से चर्चा का विश्य बनी हुई है राखी सावंत इन दिनों एक बार फिर से आदिल खान दुरानी के मामले को ले करके चर्चा में हैं तरसल राखी का एक इंटर्वियों सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहा है इस इंटर्वियों में राखी सावंत से आदिल खान दुरानी के मामलों में सवलात किये गए और साथ ही रोजो को ले करके भी उनसे सवाल पूछे गए राखी ने अपने अपकमिंग शोज के बारे में भी बताया उन्होंने बताया कि उनकी फिल्म जल्द ही आने वाली है और साथ ही वेब सीरीज के लिए भी राखी सावंत तयारी कर रही है इस बीच राखी ने ये भी बताया कि वो रोजो के बीच में जिम जाती है जब राखी सावंत को उनके फातिमा नाम से पुकारा जाता है तो राखी सावंत इस पर फातिमा नाम को लेकर के बड़ा बयान देती है जो हम वीडियो में साब देखा जा सकता है कि राखी सावंत को जब फातिमा कहा जाता है तो राखी कहती है कि वो फातिमा जरूर है लेकिन उन्हीं फातिमा के नाम से ना पुकारा जाए वो राखी ही है और उन्हीं राखी के नाम से पुकारा जाए उन्होंने ये भी कहा कि व वो फातिमा के नाम को पसंद नहीं करती क्योंकि ये नाम जो है वो आदिल ने दिया है अब लगातार राखे सावंत इस नाम के कारण एक बार फिर से ट्रोल हो रही है लगातार लोग उनसे सवाल पूछ रही है कि जब उन्हीं फातिमा नाम से दिक्कत थी जब उन्हीं परिवर्तित किया इसे में अनुमान ये भी लगाया जा रहा है कि जल्द ही राखे सावंत एक बार फिर से अपना धर्म परिवर्तित कर सकती है देखना यह होगा कि राखे सावंत आगे क्या एक्षन लेती है इसे बीच आपको ये भी उता दे कि आदिल खान दुरानी के मा हर करवा पाती है या फिर सजा दिलवाएंगी